नमस्कार दोस्तों मैं हूँ दुर्गेश और आप देख रहे हैं All in One तो दोस्तों आज मैं दिखाने वाला हूँ आपको पार्क पार्क में घुमा रहा हूँ आप भी देखिए और मजे लीजिए और हमारे चैनल पे पहली बार आये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए चैनल को तो दोस्तों देखिए ये पुर्णिया जिला में है बनवनखी में बहुत ही अच्छा है छोटा सा पार्क है बट बहुत ही अच्छा है बहुत ही सुन्दर है आप लोग भी घूमने आ सकते हैं मखनहा में देख सकते हैं देखिए बैठने वाला कुर्णि सब लगा हुआ है इधर से गेट है जाने वाला और इधर पोख़ड है शीर ही लगा हुआ है बहुत अच्छा लग रहा है रंग भी रंग देख सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों देखिए घूमने आता है आदमी सब इधर देख सकते हैं इधर देख सकते हैं देखिए दोस्तों कितना अच्छा ना जा रहा है देखिए देखिए बच्चे लोग खेल रहा है तो आप लोग भी घूमने आ सकते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छा है और बहुत ही अच्छे जगह के है इधर देख सकते हैं सैड से रोड गुजरा है इधर से देख सकते हैं रोड है यह पोखड है चारो साज से सिरही बना हुआ है देख सकते हैं कितना अच्छा लगा है यह एक छोटा सा पार्क है देखिए बच्चे लोग खेल रहा है खेलने आता है तुम लोग यह क्या बजा रहा है पीपू बजा रहा है देखिए दोस्तों मजे ले रहा बच्चे लोग पीपू बजा रहा है बजा रहा है देखिए दोस्तों कितना अच्छा आवाज निकल रहा है पीपू से तो दोस्तों प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए अगर नए हैं हमारे चैनल पर तो आपको दिखाते हैं यहां से हेलमेट ले लो हेलमेट ले लो ले लो ना देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा जगा है यहां फोटो बहुत अच्छा आड़ है सांदार देखिए देखिए दोस्तों हम लोग सेलफी ले रहे हैं बहुत ही सांदार फोटो आ रहा है बहुत मस्त फोटो आ रहा है यहां से दिखाते हैं दोस्तों कितना अच्छा लगा है उधर भी कुरसी बना हुआ है बैठने के लिए देख सकते हैं इधर अंदर जाने वला है लोक है अभी गेट में तला लगा हुआ है नहीं तो अंदर जाके ही दिखाते हैं आप लोग को यह देखिए दोस्तों चारो सैड से रोड बना हुआ है घूमने के लिए देख सकते हैं इधर से भी रोड बना हुआ है जलो चलो तो दोस्तों अब हम लोग चलते हैं साम होने वाली है अंधेरा होने वाला है जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब किजिए दोस्तों और भी आपको नए नए जगा ले जाएंगे घुमाएंगे पार्क दिखाएंगे आज आपको पार्क दिखाएं ये कुन गों है छोटू मखनहा तो मखनहा ग्राम है दोस्तों पूर्णिया जिला बनमनखी प्रखंड में पड़ता है आप लोग भी घूमने के लिए आसकते हैं यहां पर यहां क्या लिखा हुआ है बोोड पर नोटीस भी एड़न लिखा हुआ हुआ है बोट लगा हुआ है यहां लिखा हुआ है महत्मा गांधी नरेगा ग्रामी उकाश भाग बिहार जल जीवन हर्याली पार्क बायो नीकल गार्डेन तो दोस्तों देख सकते हैं छोटा सा गार्डेन है जल जीवन हर्याली पार्क और बहुत ही सांदार जगह पे है दोस्तों खुला जगह पे है चारो साइड से देख सकते हैं आप पेर पोधा है चारो साइड से खुला जगह है इधर खेत है इधर से धान का खेती लगा हुआ है ये साइड में इधर से देखिये दोस्तों रोड है चारो साइड से रोड बन कर दो कर दो दो